नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने आ गया हूँ और दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी से बात करने वाला हूँ Beltron के मुद्दे पर। हाँ दोस्तों, Beltron से संबंधित मैं कुछ सटीक जानकारी आप लोग के लिए लेकर आया हूँ जो मैं आप लोग के बीच जो है शेयर करने वाला हूँ, वो भी दोस्तों प्रूफ्ड के साथ। तो दोस्तों वीडियो पर आप लोग पूरा बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों एक बार मैं आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट भी कर लेता हूं कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो भी आप Helping Gourav यूट्यूब चैनल को SCBRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। साथ ही दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम है हेल्पिंग अंडर स्कोर गौरव। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपने टॉपिक पर आते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि बहुत दिनों से, यानी कि 15 से 20 दिनों से आप बोल सकते हैं कि कोई भी जानकारी Beltron की तरफ से नहीं आई है, ना ही ऑफिशियली आई है, ना ही कुछ ऐसी जानकारी है जो आप लोग को आप बोल सकते हैं कि जाननी चाहिए या फिर आप बोल सकते हैं कि आपको अपडेट होना ज़रूरी था। ऐसी कोई भी जानकारी आई ही नहीं है। लेकिन आप पिछले 20 दिन से देख लीजिए, क्या कोई भी ऐसा दिन हुआ है जब यूट्यूब पर वीडियो ना आया हो? हर दिन यूट्यूब पर एक वीडियो आता ही आता है। आज जो है कोई और चैनल वाले डाले हैं, कल कोई और चैनल वाले डाले हैं, लेकिन यूट्यूब पर वीडियो कंटिन्यू आ ही रहा है। और उसमें जानकारी क्या है तो कुछ भी नहीं है जानकारी। मैं किसी भी चैनल का बुराई नहीं कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं सबको बुरा बोलकर अपने आप को मैं अच्छा करने वाला हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन दोस्तों देखिए, वीडियो आप डाल रहे हैं, आपके पास छोटा-छोटा इन्फॉर्मेशन भी है, उसको भी आप डाल रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर कोई गलत वीडियो डालता है तो उससे प्रॉब्लम सभी को होता है। जो सही क्रिएटर होते हैं, जो सही जानकारी देते हैं, उनको भी प्रॉब्लम हो जाती है, और स्टूडेंट को जो प्रॉब्लम होता है वो तो होता ही है। अब देख लीजिए अभी का स्थिति क्या है कि 100 में से जो है 80 आदमी ऐसे हैं, 100 में से 80 क्रिएटर ऐसे हैं या 85 क्रिएटर ऐसे हैं जो गलत इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, और 100 में से 15 ही ऐसे आप बोल सकते हैं क्रिएटर हैं जो सही जानकारी, 100% सही जानकारी आप लोग के बीच लेकर आते हैं। लेकिन होता क्या है कि सभी स्टूडेंट यही समझते हैं कि ये भी 80 के तरह ही है। बोलते हैं ना कि अगर चोर के गैंग में अगर एक आदमी अच्छा भी रहेगा तो उसको भी चोर ही बोला जाएगा। ठीक उसी तरह हो गया है यहाँ भी। यूट्यूब पर कोई जो अच्छा इन्फॉर्मेशन डाल रहा है, सही जानकारी डाल रहा है, उसको भी लोग आप बोल सकते हैं कि भरा बुला सुनना पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि उनको भी यही लगता है कि अरे यार ये सब के तरह ये भी वही काम करेगा, ये भी गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है, इसके पास भी कोई नॉलेज नहीं है, कोई जानकारी नहीं है। लेकिन ऐसा वास्तव में होता नहीं है। अब ये सारी बात मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, अभी मैं टॉपिक पर बात करने कर रहा हूँ और मैं सीधा आप लोग को ये सब सुना रहा हूँ। दोस्तों अभी क्या हुआ है कि आज से कुछ दिन पहले, 2-4 दिन पहले जो है यूट्यूब पर एक वीडियो डाल दिया गया एक क्रिएटर के द्वारा, और उसमें बताया गया कि 98% लोगों का, आप सुनिएगा ध्यान से, अंठानवे परसेंट लोगों का, 100 में 98% लोगों का केवाईसी सक्सेसफुली जो है वेरीफाई हो गया है और लॉगिन भी हो रहा है। सिर्फ 2% ऐसे ही लोग बचे हुए हैं जिनका अभी तक केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है और उनका अब कुछ भी नहीं हो सकता है। बहुत ही बड़े दावे के साथ कहे हैं कि उनका अब कुछ हो ही नहीं सकता है, उनका अब सब कुछ बेकार हो गया, कुछ भी उनको नहीं मिलने वाला है।
ऐसा वो कह रहे हैं। अब उनके पास कहाँ से ये जानकारी आई और क्या सोचकर वो इन्फॉर्मेशन इस टाइप का डाल रहे हैं, वीडियो डाल रहे हैं, वह वो खुद जाने। मैं सिर्फ आपको सही जानकारी देने का कोशिश करूंगा और उस चैनल का नाम मैं बिल्कुल भी नहीं लूंगा। अगर आप लोग वीडियो देखे होंगे तो आप लोग को पता होगा, क्योंकि मुझे बहुत सारा जो आप बोल सकते हैं मैसेज आया है, ठीक है, टेक्स्ट मैसेज आया है, चाहे वो इंस्टाग्राम पे हो या फिर सीधा बोल सकते हैं टेलीग्राम पे ही क्यों ना हो, पर्सनल मैसेज आया है कि सर ऐसा ऐसा बात है, हम लोग का भी लॉगिन नहीं हो रहा, आखिर हम लोग क्या होगा, हम लोग का नौकरी गया हम लोग का क्या। तो मैं आप लोग को प्रूफ के साथ मैं दिखाने वाला हूं, आप लोग वीडियो पर पूरा बने रहिएगा। देखिए दोस्तों, जब ऐसी जानकारी आई तो मैं अपने जो है टेलीग्राम ग्रुप पे जो है एक जो है मैं सर्वे करवा दिया, यानी कि वोटिंग जिसको बोलते हैं वो मैं करवा दिया, ठीक है। उसी से मैं आप लोग को सही जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों हो सकता है आप लोगों को थोड़ा आउट आवाज़ आ रहा होगा, क्योंकि अभी पता है कि चुनाव का मुद्दा है और जो है बगल से, मेरे घर के बगल से जो है आप बोल सकते हैं कि वो गाड़ी क्रॉस कर रही है, तो हो सकता है आपको एक्स्ट्रा आवाज़ भी आ जाए, तो उसके लिए मैं आपसे जो है क्षमा चाहूँगा। दोस्तों मैंने एक जो है सर्वे करवा दिया अपने, आप बोल सकते हैं कि टेलीग्राम ग्रुप पे, कि क्या आपका केवाईसी लॉगिन हो रहा है, ये मैंने प्रश्न पूछा और मैंने दो ऑप्शन उनको दिया था। एक दिया कि जी हाँ मेरा केवाईसी लॉगिन हो रहा है, और दूसरा मैंने ऑप्शन दिया था जी नहीं अभी तक मेरा केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है। अब ये दोनों मैंने ऑप्शन डाल दिया था। अब देखिए इसमें जैसे जो है 636 लोगों ने वोटिंग किया, 636 लोगों ने वोटिंग किया, इसमें से जो है 221 लोगों ने कहा कि जी हाँ मेरा केवाईसी लॉगिन हो रहा है, यानी कि उनका सक्सेसफुली जो है वेरीफाई हो गया है। लेकिन वहीं दोस्तों 415 स्टूडेंट ने कह दिया कि जी नहीं अभी तक मेरा केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है। और इसको परसेंटेज में देखें तो एक 35% है और एक 65% है, यानी कि जितने लोगों का केवाईसी हो रहा है उतने से आप बोल सकते हैं डबल तो नहीं, लेकिन उनसे ज़्यादा जो है केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है। ये एक हकीकत है, इसका मैं शॉर्ट स्क्रीन भी आप लोग को दिखा दूंगा स्क्रीन पर। लेकिन दोस्तों एक ऐसे चैनल वाले हैं जो साफ-साफ कह रहे हैं कि 98% लोगों का जो है केवाईसी सक्सेसफुली वेरीफाई हो गया है। मैं उनसे इस वीडियो के माध्यम से यही पूछना चाहूँगा कि आखिर आप लोग ये जानकारी लाते कहाँ से हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि हम गलत जानकारी देकर यूट्यूब के दुनिया में हम सक्सेस कर जाएंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, क्योंकि आप जिनको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, जिनको आप सूचना दे रहे हैं, उसी के बल पे, उसी के सपोर्ट से, उसी के प्यार से आप आगे बढ़ सकते हैं। और अगर आप इन्हीं को अगर गलत जानकारी दीजिएगा तो आप यूट्यूब के दुनिया में कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। अगर कोई लोग गलती करते हैं तो उसके बदले वो क्षमा मांग सकते हैं, फिर वीडियो को डिलीट कर सकते हैं, लेकिन वो एक ऐसे चैनल वाले हैं जो वीडियो पर वीडियो बनाए जा रहे हैं और अपने 98% वाले जो बात उन्होंने कहा है उनको वो सही साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी गलत है। इससे हम लोगों की छवि पे भी जो है आप बोल सकते हैं कि दाग लगता है और हम लोग को भी लोग जो है बुरा भला कह देते हैं, उनको भी लगता है कि मैं गलत जानकारी उनको दे रहा हूँ। लेकिन दोस्तों इसका मैं शॉर्ट स्क्रीन भी आप लोग को दिखा दिया हूँ।
आप लोग अभी तक देख लिए होंगे। उन्होंने बात की दो परसेंट की। अब सात हज़ार दो सौ ग्यारह स्टूडेंट का अगर आप दो परसेंट निकालिएगा तो एक सौ छियालीस पॉइंट कुछ कुछ आता है। यानी कि आप मान के चलिए कि एक सौ सैंतालीस स्टूडेंट उनका कहना है जिनका केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है और जिनका अब कुछ भी नहीं हो सकता है। जबकि मेरे पास जो सही डाटा है वो 415 ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक केवाईसी लॉगिन नहीं हुआ है। और ये 415 स्टूडेंट जो है वो सात हज़ार तीन सौ ग्यारह का नहीं है, बल्कि जो वोटिंग किए हैं 636 स्टूडेंट में से 415 ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है। अगर सभी लोग वोटिंग किए होते तो शायद ये आंकड़ा और भी जो है बढ़ता। इस बात को आप समझ लीजिए। इसीलिए मैं आप लोग को बोलता हूं कि आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़े, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप में मैं आप लोगों को क्विकली अपडेट भी करता रहता हूं, ताकि आप ही लोग के सपोर्ट से, आप ही लोग के जो आप बोल सकते हैं कि इन्फॉर्मेशन से मैं सही जानकारी और भी स्टूडेंट तक पहुंचा पाता हूं। तो अभी तक अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे ही डाल दिया हूं। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी मिल गई हो। आप लोग बिल्कुल भी मत घबराइएगा कि 98% लोगों का केवाईसी सक्सेसफुली कंफर्म हो गया है, वेरीफाई हो गया है, और जिनका केवाईसी लॉगिन नहीं हो रहा है उनकी नौकरी चली गई। ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं होने वाला है। वो दो परसेंट का आंकड़ा है ही नहीं, वो 65 परसेंट मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। अगर सभी लोग वोटिंग करते तो हो सकता है कि 70 परसेंट भी ये आंकड़ा जा सकता था। यानी कहने का मतलब ये है कि 100 में से जो है 70 स्टूडेंट का भी वेरीफाई हुआ ही नहीं है, सिर्फ 30 परसेंट लोगों का या 35 परसेंट लोगों का वेरीफाई हुआ है। ठीक है, तो अभी धीरे धीरे ये वेरिफिकेशन का प्रक्रिया चल रहा है, हर दिन कुछ कुछ स्टूडेंट का वेरीफाई हो रहा है। अगर आप लोग ग्रुप में जुड़े होंगे तो सभी स्टूडेंट आज ना कल मैसेज करते हैं कि आज मेरा जो है लॉगिन हो गया, कल मेरा लॉगिन हुआ था, कल मेरा नहीं हो रहा था, आज मेरा हो रहा है। तो इससे आपको भी लगेगा कि हाँ मेरा भी आज नहीं तो कल जो है सक्सेसफुली जो है केवाईसी लॉगिन हो जाएगा। बाकी दोस्तों ज्वाइनिंग की भी बात बहुत सारे स्टूडेंट जो है हर दिन वीडियो डालकर यूट्यूब पर आ रहा है, तो मैं आपको यही बोलना चाहूँगा कि ज्वाइनिंग से संबंधित अभी जो है मेरे पास भी जानकारी है, लेकिन उस जानकारी का कोई बेस नहीं है, कोई आधार नहीं है, इसलिए मैं वो जानकारी आप लोग के बीच शेयर नहीं करूंगा। ज्वाइनिंग की प्रक्रिया जैसे ही शुरू होगी या फिर मेरे पास कोई ही आप बोल सकते हैं जैसे कि केवाईसी से संबंधित जानकारी आई थी, जैसे मैं बोला था कि हंड्रेड परसेंट केवाईसी पहले होगा, उस तरह का अगर कोई इन्फॉर्मेशन अगर मेरे पास ज्वाइनिंग से संबंधित आती है तो मैं आप लोग के बीच सबसे पहले लेकर आना चाहूंगा। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों उन लोगों को मैं यही बोलना चाहूंगा जो गलत वीडियो यूट्यूब पर डालते हैं, उनसे मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप लोग ऐसा गलत वीडियो ना डालें, उससे जो है अच्छे लोग जो काम करते हैं, जो सही तरीके से काम करते हैं, उस पर भी जो है दाग लग जाता है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में। और जाते आते एक बार फिर से मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी आप Helping Gourav यूट्यूब चैनल को SCBRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। साथ ही दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम है हेल्पिंग अंडरस्कोर Gourav. तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।